16 और 17 जून 2013 को आई पार्ण के सैलाब नहीं केदारपुरी और केदारनाथ के पैदल रास्तों में बसे बाजारों और उसके निचले इलाकों को ऐसा निस्तनाबूत किया कि मानो उनका नामो निचान ही मिट किया आज भी वो भयावा मंजर आखों के सामने आता है तो रूख काम जाती है इस घाटी के अधिकांश लोगों का रोजगार केदारनाथ यात्रा पर ही निर्वर करता है ऐसे में रोजगार करने गए लोग प्रकरती की इस विभी शिका के आगे सल्दा के लिए मौन हो गए चारो तरफ चीक पुकार शोक विलाब भी दिखाई दे रहा था लोगों के दिलों में स्त्रास्दी का इतना भैता कि लोग केदारनाथ दोबारा आना तो रहा दूर केदारनाथ के नाम से ही डरने लगे थे हालांकि उसके बाद इस्ततियां धीरे धीरे बजलने लगी हाँ देखिए आज से कई वरसों पहले केदारनाथ आपदा आई थी ऐसा हस्ता खेलता मानव जीवल उससे बरबाद हुआ था अबदा के बाद उतराकंड और केंदर सरकार ने。」 यहाँ पर युद दसदर पर पूनर्य निर्मान कारे कि हान कपाती ठंड और दरजनों फीट बर्फ होने के बाद भी शीफ कान के दौरान भी पूनर्य निर्मान में काम बंद नहीं किया गया परिणाम सुरूप 2015 में ही यहां पर श्रत्धारों की संख्या में भारी इजाफा देखने को मिला आबदा पर भक्तों के आस्था भारी पढ़ने लगी और वर्ष दर वर्ष यात्रियों की संख्या भी पढ़ने लगी तो व्यवस्ताइं भी तुरूस्त होती चली गई आबदा के कारण छिन भिन हुए रोजगार भी पट्री पर लोटने लगे आलम ये रहां कि बीते वर्ष रिकार्ड तो टस लाग सदिक फक्तों ने बाबा के दारनात के दर पर मत था टेका लेकिन इस वर्ष यात्रा आरम होने से ठीक एक महीने पहले ही कोरोना वाइरस ने देश में दस्तक दी जिसकारण इस वर्ष यात्रा को स्टकित करना पड़ा उसकी भरपाई संब्वव तो हो पाती है जब ये उत्राखंड में पहली बार जब दोजार तेरह में 16 जून को ये अपदा आई थी तो एक प्रकार से प्याग जनपत तो पूरा खतम ही माना जाया रहा था क्योंकि ब्यापार पर सबसे बड़ा प्रभाव के दार घाटी व उत्राखंड के आर्थिकी के रीड माने जाने वाली केदारनात यात्रा केदार घाटी के हजारों परिवारों के रोजी रोटी का एक मातर सादन है 2013 की आपदा ने जहां इस घाटी के लोगों को गहरे जखम दिये थे महीं रोजी रोटी भी छेन ली धीरे धीरे अब यात्रा पट्री पर लोटने के कारण एक बार फिर से रोजगार मिल रहा था लेकिन कोरोना वाइरस ने फिर से साल 2013 की जखमों को कुरेदने का काम कर गया ऐसे में केदार घाटी समेथ पूरा जनपद, तरस और पस्त नजर आ रहा है संपाथ 365 के लिए रोदर प्याक से कुल्दी प्राराक रिपोर्ट कर दो बाराक रिए रहा है